Hello students, welcome to Competition Community's YouTube channel. Competition Community के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Pranjal Singh and I am the faculty of law in the Competition Community और आज आप सभी स्टूडेंट्स के लिए मैं लेके आया हूं एक और वीडियो लेक्चर। आज के इस वीडियो लेक्चर में चर्चा होगी constitution के अंडर दिए गए Exploitation के बारे में। Exploitation हमसे कोई अछूता शब्द है नहीं। आमतौर पे जो आप स्टूडेंट्स हैं वो भी क्लेम करते हैं कि उनका Exploitation बहुत ज्यादा हो रहा है। ये प्रोजेक्ट्स जो लिए जाते हैं, ये जो सेमेस्टर एग्जाम्स हर साल आ जाते हैं, ये एक किस्म का आपके ऊपर Exploitation है, आपके फन में ये बाधा डालता है। अब वो Exploitation है या नहीं मुझे नहीं पता, लेकिन ये जो हम आज इसके बारे में पढ़ने वाले हैं ये डेफिनेटली Exploitation है और बड़े ही इंपॉर्टेंट प्रोविजन है constitutionofindia का। अब हम जिसको डील करने वाले हैं वो है दो आर्टिकल्स constitutionofindia के, आमतौर पे जिसको बच्चे स्किप कर देते हैं ये पढ़ के कि ये बड़े ही छोटे आर्टिकल्स हैं, इसके बारे में तो हम समझ गए, लेकिन इन दो आर्टिकल्स के अंदर हमें चार से ज्यादा केसेस देखने को मिलते हैं और उसके साथ ही साथ कुछ ऐसी चीजें भी पढ़ने को मिलती हैं जिनके बारे में शायद आपको ना पता हो, जैसे कि प्रिजनर्स को जेल में पैसा क्यों दिया जाता है, ये हमें इस आर्टिकल में पता चलेगा। उसके साथ ही साथ ये जो मिनिमम वेजेस है उसका भी एक नया डायमेंशन हम इसी आर्टिकल के अंदर में पढ़ते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को, जिसमें हम समझने वाले हैं राइट अगेंस्ट Exploitation के बारे में constitutionofindia के अंडर में। शुरू करते हैं तो इसमें दो आर्टिकल्स हमें देखने को मिलते हैं, आर्टिकल 23 और 24, जिसको बच्चे स्किप कर जाते हैं, लेकिन 23 और 24 में हमें क्या पढ़ने को मिलेगा वो जरा देख लेते हैं। 23 बात करता है prohibition of traffic in human beings and forced labour, यानी कि ये ह्यूमन ट्रैफिकिंग के बारे में बात करता है और उसके साथ ही साथ फोर्स्ड लेबर के बारे में बात करता है। और ये किसके बारे में बात करता है? बच्चों से मजदूरी कराने के बारे में, यानी कि prohibition of employment of children in factories etcetera. बच्चों का जो एम्प्लॉयमेंट है वो फैक्ट्रीज और ऐसे हजार्डियस प्लेसेस में नहीं होना चाहिए, इसके बारे में यहां पे चर्चा होती है। आज हम पढ़ते हैं, शुरुआत करते हैं आर्टिकल 23 से। 23 बात करता है prohibition of traffic in human beings and forced labour की। 23 सब क्लॉज 1 को पढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि ये क्या कहने की कोशिश कर रहा है। तो ये कह रहा है provided that traffic in human beings and beggar and other forms of forced labor are prohibited and any contravention of this provision shall be offense and punishable. ये बस इतनी सी बात कह रहा है कि सर ये जो ह्यूमन बींग्स का ट्रैफिकिंग है और बेगर जो है ना ये प्रोहिबिटेड है, यानी कि ये बेगिंग और ह्यूमन बींग्स की ट्रैफिकिंग एक किस्म का अपराध है और अगर ऐसा कोई करता है तो वो एक ऑफेंस है जो कि पनिशेबल होगा गिवन law के हिसाब से। आर्टिकल 23 सब क्लॉज 2 क्या कहता है? Provides that state can impose compulsory service for public purposes. लेकिन स्टेट जो है वो क्या कर सकता है? कंपलसरी सर्विस इंपोज कर सकता है लोगों के ऊपर वेलफेयर के लिए, मतलब ऐसे कामों के लिए जो कि गुडविल के लिए है, गुड बीइंग के लिए है। अब हमें जो समझने की कोशिश है वो ये समझना पड़ेगा कि ह्यूमन बीइंग का ट्रैफिकिंग का मतलब क्या होता है और बेगर का मतलब क्या होता है, वो हमें नीचे मिल जाएगा।
Traffic in human beings means selling and buying of human beings as goods, यानी कि सामान की तरह, कमोडिटी की तरह ह्यूमन बींग्स को खरीदना और बेचना माना जाएगा ह्यूमन ट्रैफिकिंग। और उसके साथ ही साथ बेगर का मतलब क्या है? Beggar involves involuntary work without payment, यानी कि वो इनवॉलेंटरीली वो काम कर रहा है जिसमें उसको कोई पैसा नहीं मिल रहा है, वो बस भीख मांग रहा है। ये दोनों के दोनों क्या है? कानूनन एक अपराध है। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। उसके बाद हम समझने की कोशिश करेंगे right under Article 23 is available not only against state but also against private individual. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि ये जो राइट आपको मिला हुआ है कि आप स्यू कर सकते हो अगर कोई ह्यूमन ट्रैफिकिंग करता है या बेगर, बेगर में किसी को इंपोज करता है, तो ये केवल स्टेट के अगेंस्ट नहीं है इन्फोर्सिएबल, कोई प्राइवेट इंडिविजुअल भी अगर इस प्रैक्टिस को कर रहा है तो वो भी इसके अगेंस्ट इन्फोर्स किया जा सकता है, यानी कि उसके अगेंस्ट भी इसमें केस इंपोज किया जा सकता है। इसके बाद आते हैं हमारे पास दो केसेस। पहला है People's Union for Democratic Right versus Union of India. Supreme Court held that person who provides labor or service to another for less than minimum wage also amounts to forced labor. अब ये क्या कहने की कोशिश कर रहा है, इस बात को समझने की कोशिश कीजिए। ये कह रहा है कि अगर कोई भी पर्सन जिसको मिनिमम वेज ना दी जाए, यानी कि अगर आपने अपने घर पे किसी मजदूर को बुलाया आपके लॉन की सफाई करने के लिए और जितना मिनिमम वेज उसके लिए है उससे कम दिया, तो वो भी फोर्स्ड लेबर के अंदर में आएगा और you will be punishable for that offence. ये बात आपको नहीं पता थी अभी तक, जो आपको अभी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन मिल चुकी है, और ये बात कही गई थी People's Union for Democratic Right versus Union of India के केस में। इसके बाद हमारे पास केस आता है Deena versus Union of India. इसमें कहा गया Supreme Court held that labour taken from prisoners without paying proper remuneration is violative of Article 23। जैसा कि हमने कई मूवीज में देखा, संजू में भी देखा कि वो जब जेल में थे वो कुछ काम करते थे और उसके लिए उनको पैसा मिलता था। तो ये वही बात है कि अगर आप प्रिजनर्स से भी जेल में काम करवा रहे हैं, उनको जो भी सजा वो काट रहे हैं, लेकिन उनका भी अधिकार है कि उनको उस काम के लिए पैसा मिले, और अगर उनको भी जो फिक्स्ड अमाउंट है या जो अमाउंट उनको मिलना चाहिए उससे कम मिलेगा तो वो भी फोर्स लेबर के अंडर में आएगा। इसीलिए आप जब देखेंगे जेलों में तो लोगों को उनके काम करने के लिए पैसा मिलता है। ठीक है सर, अब आते हैं हम Article 24 पे। Article 24 कुछ भी नहीं, बहुत ही छोटा सा आर्टिकल है। ये हमें क्या बताने की कोशिश कर रहा है? Article 24 provides that no child below the age of 14 years shall be employed to work in any factory or mine or engaged in any other hazardous employment. इसका मतलब यह है कि 14 साल से कम उम्र का कोई भी बच्चा किसी भी हजार्डियस या किसी भी फैक्ट्री, ऐसी किसी भी जगह पे एम्प्लॉयमेंट के लिए नहीं ले जाया जाएगा। ठीक है सर, इसमें भी हमारे पास दो केसेस हैं। वही People's Union for Democratic Right versus Union of India, इसमें सुप्रीम Court ने क्या बोला था? Supreme Court held that construction work is a dangerous work and employment of children in construction industry amounts to violation of Article 24. और इसमें बोला गया कि अगर जो कंस्ट्रक्शन वर्क है वो बहुत डेंजरस जगह है, वहां बच्चों का जाना अलाउड नहीं है, और अगर कोई बच्चे को वहां पे एम्प्लॉय करता है तो वो इस आर्टिकल के तहत वायलेशन माना जाएगा और उसको उसी के तहत सजा मिलेगी। इसके साथ ही साथ हमारे पास केस आता है MC Mehta versus Union of India, जो कि एमसी मेहता जी, इनका नाम सब लोग जानते हैं। क्यों जानते हैं सर? क्योंकि एनवायरमेंट को लेके उन्होंने बहुत सारे मल्टीपल केसेस किए। एनवायरमेंटल law की तो पूरी बुक इनके केसेस से भर जाती है। Supreme Court held that children below the age of 14 years cannot be employed in any hazardous industry, mines or other works. The court laid down guidelines to protect economic, social and humanitarian rights of children. यानी कि इस वाले केस में भी बात वही करी गई जो ऊपर पीपल्स यूनियन में करी गई थी। फर्क सिर्फ इतना है जो कि यहां पे मैं आपके लिए हाईलाइट कर देता हूं।
Court ने क्या किया, गाइडलाइंस को लेट डाउन किया जिनके तहत बच्चों को आपको हजार्डियस प्लेस में नहीं जाने देना है, उनके प्रोटेक्शन के लिए क्या चीजें रहेंगी। तो ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने बात करी किसके बारे में, आर्टिकल 24 और 23 के बारे में, जो कि बात करता है राइट अगेंस्ट Exploitation की। एंड आई होप आपका ये डाउट क्लियर हो चुका होगा, आपके दिमाग में कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका होगा। अगर अभी भी आपके मन में कोई डाउट रह गया तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, हम वो डाउट आपका क्लियर कर देंगे। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए all the very best and keep studying.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।